So guys, Nasıl आपर हम लोग यहाँ पर आगЕ बढ़ेंगे, बातों को आगे लेके जाएंगे तरों सा और बात करेंगे, लिंक्स की, हमने बात अल्रीड कर लिये है हम लिस्ट की बात करेंगे, टेबल की बात करेंगे यहां पर हम लोग बात करेंगे लिस्ट की अगर मैं यहां पर यूएल लिखता हूं और उसके बाद इसके अंदर लिखता हूं और यहां पर लिखता हूं तीन बनाता हूं यहां पर सेकेंड बनाता हूं और यहां पर थर्ड बनाता हूं उससे के साथ साथ इसको रेप्लिकेट करता हूं और यहां पर ओल करता हूं और यहां पर और लिस्ट लिखता हूं तो मेरे इसाब से समझाने की जरूरत ही नहीं है यह खुद ही समझ में आ गय और उसके बाद यहां पर यह जो unordered list है इसमें आप देख सकते हैं आप बुलेट्स आ रहे हैं तो मैं आपर यहां पर OL and UL attributes लिखूं नेट पर क्योंकि मुझे याद नहीं है to be honest मुझे यह देखता है कि जो order list है और unordered list है उनके यह जो यहां पर 123456 की सब चीज़े इनको कैसे कैसे change करना है तो यहां पर मैं इसको देख रहा हूँ I think वो type होता है attribute यह देखो यह आप लिखा है तो user type attribute to customize the type is equal to अगर आप लिखोगे type is equal to one है और type is equal to मैं आपको दिखाता हूँ और order list में type is equal to one है a है small a है i है और दिखाता हूँ यह देखो अगर मैं इसको one कर देता हूँ तो roman में ऐसे लिख कर आता है small i करता हूँ तो roman में कुछ इस तरह से लिख कर आएगा उसे के साथ साथ अगर मैं आपर a कर देता हूँ तो abcd लिख कर आएगा और व्यस कोड जो है आप लोगों को बताई दे रहा है कि कौन-कौन से वह option से जोगी उसकर सकते हैं आप जैसे आपने type is equal to ऐसे लिखा और आपने ये खोला तो इसने मुझे बताना चालो कर दिया कि इन चारो में से पांचों में से एक option चुल लो बढ़िया उसी के साथ साथ यहां भी अगर मैं type is equal to लिख हूँ और कुछ इस तरह से करूँ तो यहां पर मुझे कोई option नहीं दिख रहा है तो मैं काम करता हूँ UL के attributes को देखता हूँ तो मैं UL attributes लिखता हूँ और यहां पर मुझे कही न कहीं कोई reference मिल जाएगा और UL के attributes थे type है तो disk, square और circle तो internet पर कोई भी website आपको मिल जाएगी जहाँ पर आपको reference मिल जाएगा अर बिल्कुल भी आज़ा हमां सोचना कि आपको returning की जरूष है डिसक, square और circle है तो disk किया, तो देखता हूँ कैसा दिखता है, disk किया तो एसा दिख रहा है, square किया तो square बन गया तो और circle, circle किया, तो देखो, यह hollow circle आ गया, ठीक है, तो disc का मतलब होता है भरा हुआ circle और circle का मतलब होता है ring, यानि कि hollow जो होती है, हमारी ring, तो यहाँ पर आप लोग को यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि किस चना से हमने और ul को यूज किया, उसी के साथ आप list को nest भी कर सकते हो, यानि कि एक के अंदर एक भी डाल सकते हो, ऐसा नहीं है कि आप यहाँ पर एक li के अंदर एक और list नहीं डाल सकते, as a list item हम एक और list रख सकते हैं और यहाँ पर लिख सकते हैं another one, ठीक है, आप लोग को दिखा रहा है, यहाँ आपर देखो list के अंदर list मुझे डालना है, अब मैंने इसको as a list item लिखा, ठीक है, अब मैं इसको as a list item नहीं लिखा हूँ, तो यह कैसे दिखाई देगा, तो यह कुछ इस तरह दिखाई देगा, एक list item और उसकी बाद यह list इस तरह से आगई, so आप लोग experiment करें, देखें किस तरह काम करती है list और यहाँ पर दो तरह की list देखी हमने, ordered list on ordered list, और हमने list को nest करके भी देखा, मैं चाहूँगा कि आप लोग खुद से यह जो हमारी ordered list है, OL जो है, उसके अंदर nest करके देखें, एक के अंदर एक लगा के देखें, अलग-अलग type की list, तो आप लोग की practice अच्छी हो जाएगी, उसी के साथ साथ यहाँ पर मैं क्या करने वाला हूँ, मैं यहाँ पर tables की बात करूँगा, tables की बात करूँगा, tables क्या होती है, बहुत important चीज होती है, table कुछ नहीं है, table अगर search करवाओ, यहाँ को table बोलते है, तो table तो आपको मालूम चल गया, ठीक है, table बनती है, कैसे बनाए table, मैं यहाँ पर देखना चाहता हूँ table, तो मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पर एक heading डालता हूँ, h3 लिखूँगा, h1 बहुत बड़ा हो जाएगा, इसलिए, table ठीक है, और यहाँ पर मैंने html table लिख दिया, इसके बाद मैं क्या करूँगा, यहाँ पर table tag का use करूँगा, table के अंदर दो चीज़े आएगे, एक तो t head आएगा, इसके अंदर table का head आएगा, और एक t body आएग आएगे, अब यह चीज़ आपको, यह नहीं कहूँगा, यह नहीं कहूँगा, यह जरूरत है, यह चीज़े आपको अपने आप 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 आजाएगे, जैसे आप अपनी life की 5-6 tables बना लोगे, html की, लेकिन अभी के लिए बस मैं यह कहूँगा, आप लोग उसको देखते इंप्लॉई टोल नहीं रोल लिखना चाहूँगा, ठीक है, यह मेरा head हो गया पूरा, देखो name, employee id, employee role, अब मैं क्या करूँगा, यह पर data add करूँगा, और data add करने के लिए मुझे क्या करना होगा, एक table row बनानी पड़ेगी और इसके अंबर th नहीं लिखूँगा, इस बार replicate कर लूँगा, रोहनदास, skill f, ठीक है, इन तीनों का नाम मैंने यहापर लिख दिया, और अब आप रोग देखो यहापर, मुझे यहापर कुछ इस तरह से नहीं लिखना था, मैं यहापर एक गल्ती कर बैठाओ, मैंने एक row बनाई है, तो मैं एक row में नाम, employee id और employee role मैं programmer, ठीक है, फिर मैं इस ही row को replicate करूँगा और यहापर रोहन कर दूँगा, और फिर मैं आपर कर दूँगा मालो, Shubam, ठीक है, और मैं कुछ इस तरह से करूँगा, और Shubam programmer नहीं है, android developer है, और रोहन है हमारा html expert, तो मैं हाँ पर html expert कर दूँगा इसको, ठीक है, तो रोहन दास html expert, company में कोई भी problem हो, html की, रोहन दास के बाद जाएंगे, और यहाँ पर employee id बदल देता हूँ सबकी, और यह देखो, name, employee id, और employee role, कुछ इस तरह से हमने इसको भर दिया, अब यहा यहाँ पर याद रखनी है आप लोगों को, मैं इसको format कर ले था हूँ, document को पहले, एक चीज याद यह रखनी है कि, table head, table body, table के अंदर दो चीज़े होती है, head और body, head के अंदर क्या रहेगा, head के अंदर यह चीज़ रहेगी, यह, यह जो भी दिखरा है आपको, यहाँ पर म body के अंदर, एक tr डाला, एक row डाली, और सो row के अंदर तीन चीज़े मैं ने लिकिन, row का मतलब मतलब है, यह row पर यह यह, यह row है, फिर मैंने क्या किया, यह row डालने के बाद, मैंने और rows डाली बाकी की, और मैं जितनी भी rows डालना चाँँगा, डाल जाँगा tr को बढ़ा और जल्दे यल्दिया से आगे बढ़ेंगे और मैं आशा करता हूँ कि आप लोगों को कोई प्रॉब्लम अभी तक नहीं हो रही होगी क्योंकि ये बहुत ही सिंपल स्टेट फॉरवड चल रही है चीजे और हम लोग आगे जाएंगे बहुत सारे लोग ऐसे भी बैठे होंग ये लुजे टार बढ़ेंगे घ्रेश्ट डेश्ट प्रेश्ट लीड लीड अस जाएंगे ये अर्व्लेश एंख प्रॉड्य लीडिया ने करेंगे लावडे हैंगे।